नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel H P G K with Vicky में। आई होप सब बढ़िया होंगे और अपनी तैयारी को अच्छे से कर रहे होंगे। आज हम इस वीडियो में हिमाचल प्रदेश के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। आई होप वीडियो आपको हेल्पफुल लगेगी। अगर ये वीडियो आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बिना देरी के साथ हम शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि नाहिका मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? इसमें क्या पूछा गया है कि नाहिका मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? Option A Kangra, option B Kullu, option C Kinnaur या ऑप्शन डी लाहौल स्पीति। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option B Kullu. Next question है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश के कितने प्रशासनिक प्रभाग हैं? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी पाँच या ऑप्शन डी छः। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए तीन, जो हिमाचल प्रदेश में तीन प्रशासनिक प्रभाग हैं। राज्यसभा के तीन, लोकसभा के चार और कुल जो हो जाएंगे वो आपके सात हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि हिमाचल प्रदेश अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति विकास की स्थापना कब की गई? Option A 1974, option B 1979, option C 1980 या ऑप्शन डी 1982। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी 1979 में, जो आपके हिमाचल प्रदेश अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति विकास की स्थापना जो की गई थी वो आपकी 1979 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश के किस जिले में चौंतरा घाटी स्थित है? Option A Mandi, option C Shimla, option C Kangra या ऑप्शन डी हमीरपुर। जो आपकी हिमाचल प्रदेश में जो चौंतरा घाटी जो स्थित है वो आपके मंडी जिले में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option A Mandi. Next question है दोस्तों कि अर्जुन अवार्ड पाने वाली पहली हिमाचली खिलाड़ी कौन थी? Option A Deepak Kumar, option B Sandeep Kumar, option C Suman Rawat या ऑप्शन डी ठाकुर रामलाल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी सुमन रावत, जो आपकी अर्जुन अवार्ड पाने वाली पहली हिमाचली खिलाड़ी जो थी वो आपकी सुमन रावत थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कहलूर के संस्थापक वीरचंद कहाँ से हिमाचल प्रदेश में आए थे? Option A Rajasthan, option B Punjab, option C Bundelkhand या ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी बुंदेलखंड। जो आपके कहलूर के जो संस्थापक वीरचंद जो थे वो हिमाचल प्रदेश में बुंदेलखंड से आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कहलूर रियासत के संस्थापक किसे माना जाता है? Option A Bhimchand, option B Kalhan Chand, option C Deepak Chand या ऑप्शन डी वीरचंद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option B option D Birchand, जो आपके कहलूर रियासत के संस्थापक जो हैं वो आपके वीरचंद हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कहलूर का कौन सा राजा था जिसने अपने पिता की सारी प्रजा को बिगाड़ बिगाड़ कर कुल्लू में जाकर शरण लेनी पड़ी थी? ऑप्शन है Raja Ajit Singh, option B Ajay Chand, option C Raja Meghchand या ऑप्शन डी राजा सुकेत चंद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी राजा मेघचंद को। जो आपके कहलूर का जो राजा मेघचंद जो था उसने अपने पिता की सारे प्रजा को बिगाड़ के कहलूर में जाकर शरण लेनी पड़ी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि भी कौन सा राजा था जिसने दिल्ली के सुल्तान शमीउद्दीन इल्तुतमिश की सहायता लेकर अपने चचेरे भाई का खोया हुआ राज्य वापस पाने की मदद की? ऑप्शन है Raja Ratan Singh, option B Sampurn Chand, option C Maldrol या ऑप्शन डी तारा सिंह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास दोस्तों option C Maldrol. Next question है दोस्तों कि कहलूर का कौन सा राजा था जिसने अपने बड़े भाई संपूर्ण चंद की हत्या कर दी? ऑप्शन है Raja Ajit Chand, option B Raja Ajay Chand, option C Raja Ratan Chand या ऑप्शन डी राजा तारा सिंह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी राजा रतन सिंह। राजा रतन सिंह जो था उसने अपने बड़े भाई संपूर्ण चंद की हत्या कर दी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि वे कौन सा राजा था जिसको दिल्ली के सुल्तान द्वारा राजा को खिल्लत के तौर पर सवा लाख रुपए और तलवार भेंट दी थी? ऑप्शन है Raja Shyam Sen, option B Raja Ratan Chand, option C Raja Sampurn Chand या ऑप्शन डी राजा कल्याण चंद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option B Raja Ratan Chand. Next question है दोस्तों कि निम्न में से कौन सा राजा अकबर का समकालीन था? Option A Raja Ratan Chand, option B Raja Puran Chand, option C Raja Ajit Chand या ऑप्शन डी राजा ज्ञानचंद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी राजा ज्ञानचंद। जो आपका ज्ञानचंद जो था वो राजा अकबर का समकालीन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से कहलूर का कौन सा राजा था जिसने हिंडूर की सीमा पर एक किला बनवाया? Option A Raja Shyam Sen, option B Raja Kalyan Chand, option C Raja Sampurn Chand या ऑप्शन डी कल्याण चंद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी राजा कल्याण चंद। जो आपका कहलूर का जो राजा कल्याण चंद था उसने हिंदूर की सीमा पर एक किला बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि सुकेत राज्य का कौन सा राजा कल्याण चंद का समकालीन था? Option A Bir Sen, option B Jeet Sen, option C Shyam Sen या ऑप्शन डी कबीर सेन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी श्याम सेन। जो आपका सुकेत राज्य का जो राजा श्याम सेन जो था, उन्होंने राजा कल्याण चंद का समकालीन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि बिलासपुर के ज्ञानचंद के बारे में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन है ये अकबर का समकालीन था। ऑप्शन बी उसने कासिम खान के प्रभाव से इस्लाम धर्म अपनाया। ऑप्शन सी उनका मकबरा पंजाब के निकट बिलासपुर में स्थित है। तो या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी ये सभी। जो आपका बिलासपुर के ज्ञानचंद जो थे वो अकबर के समकालीन भी थे। उन्होंने कासिम खान के प्रभाव से इस्लाम धर्म को अपनाया और उसका जो मकबरा था वो बिलासपुर के निकट था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कहलूर का कौन सा राजा बना जिसने अपनी राजधानी सुनहानी से बिलासपुर बदली? Option A Bhimchand, option B Deepak Chand, option C Nekchand या ऑप्शन डी राजा रतन चंद। जो आपके कहलूर का जो राजा दीपचंद था उन्होंने अपनी राजधानी सुनहानी से बिलासपुर बदली। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option B Deepchand. Next question है दोस्तों कि तारागढ़ किला किस राज्य राज, राजा द्वारा बनाया गया? ऑप्शन है दीपक चंद, ऑप्शन बी राजा कल्याण चंद, ऑप्शन सी राजा ताराचंद या ऑप्शन डी भीमचंद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी राजा ताराचंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि बिलासपुर का डोलरा नामक महल की स्थापना किस राजा द्वारा की गई? ऑप्शन है भीमचंद, ऑप्शन बी हमीरचंद, ऑप्शन सी दीपचंद या ऑप्शन डी कल्याणचंद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option C Deepchand. Next question है दोस्तों कि मंडी और कुल्लू को कौन सा दर्रा जोड़ता है? ऑप्शन है जालसू दर्रा, ऑप्शन बी तुलसी दर्रा, ऑप्शन सी मकोड़ी दर्रा या ऑप्शन डी बसोदन दर्रा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी दुलची दर्रा। जो मंडी और कुल्लू को जो दर्रा जोड़ता है वो आपका दुलची दर्रा जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास की गोची त्योहार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? ऑप्शन है Kullu, option B Mandi, option C Lahaul Spiti या ऑप्शन डी कांगड़ा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी लाहौल स्पीति। जो आपका गोची त्योहार जो है वो हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश में कौन सा स्थान हिमालय का अजंता कहलाता है? ऑप्शन है कीमठ, ऑप्शन बी ताबा मठ, ऑप्शन सी गुरु घंटाल या ऑप्शन डी किब्बर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी ताबा मठ। जो हिमाचल प्रदेश का ताबा मठ जो है वो हिमालय की अजंता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि बाणगंगा हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? ऑप्शन ए सतलुज, option B Ravi, option C Beas या ऑप्शन डी चिनाब। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी ब्यास। जो आपकी बाणगंगा जो है वो हिमाचल प्रदेश में ब्यास की सहायक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? Option A Pir Panjal, option B Shila, option C Shipki या ऑप्शन डी किन्नर कैलाश। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option B Shila. Next question है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा हिमनद कौन सा है? ऑप्शन है Kunzum, option B Shila, option C Bada Sigri या ऑप्शन डी कुगती। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी बड़ा सिगड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि बसोधन दर्रा हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? ऑप्शन है Shimla, option B Kullu, option C Mandi या ऑप्शन डी चंबा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी चंबा। जो आपका बसोधन दर्रा जो है वो हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि त्रिउंड हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Option A Chamba, option B Kullu, option C Mandi या ऑप्शन डी कांगड़ा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option D Kangra. Next question है आपके पास कि कांगड़ा का पहला मुगल गवर्नर कौन था? ऑप्शन है Nawab Ali Khan, option B Quli Khan, option C Bairam Khan या ऑप्शन डी गाजी खान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए नवाब खान। कांगड़ा कांगड़ा का पहला मुगल गवर्नर जो था वो आपका नवाब अली खान था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि मणिमहेश झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है Kullu, option B Mandi, option C Chamba या ऑप्शन डी कांगड़ा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी चंबा। जो आपका मणिमहेश झील जो है वो आपके चंबा जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश का कौन सा दर्रा सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है? ऑप्शन ए कांगला दर्रा, ऑप्शन बी बारलाचा दर्रा, ऑप्शन सी प्रांगला दर्रा या ऑप्शन डी पिन पार्वती। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी प्रांगला दर्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि ठियोग पहाड़ी रियासत के संस्थापक कौन थे? Option A Ramchand, option B Birchand, option C Girichand या ऑप्शन डी जयचंद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी जयचंद। जो आपके ठियोग पहाड़ी रियासत के संस्थापक जो थे वो आपके जयचंद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि पहाड़ी बाबा कांशीराम का जन्म स्थान कहाँ है? ऑप्शन है Guru Nakhad Gam, option B Haroli, option D Khidri या ऑप्शन डी भूपल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन है गुरु नखड़ गांव जो कि कांगड़ा जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि धर्मशाला में किस अंग्रेज लॉर्ड की समाधि है? ऑप्शन है Dalhousie, option B Lawrence, option C Elgin या ऑप्शन डी ओकलैंड। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी एल्गिन। जो आपके धर्मशाला में एल्गिन की लॉर्ड की समाधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास की, कि किला लोहगढ़ हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? जो आपके किला लोहगढ़ जो है वो हिमाचल प्रदेश के पोंटा में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option B Paonta. Next question है आपके पास कि पठानकोट से मंडी राष्ट्रीय मार्ग कितना है? तो वो है आपका ट्वेंटी वन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी इक्कीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि बूढ़ा किस जिले का लोक नृत्य है? Option A Shimla, option B Solan, option C Lahaul Spiti या ऑप्शन डी सिरमौर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी सिरमौर। जो आपका बूढ़ा जो लोक नृत्य जो है वो सिरमौर का लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि तीज का त्यौहार किस जिले में मनाया जाता है? Option A Kinnaur, option B Hamirpur, option C Bilaspur या ऑप्शन डी सिरमौर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास दोस्तों option D Sirmaur. Next question है आपके पास दोस्तों कि डुंगरी मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी कुल्लू। जो आपका डुंगरी मेला जो है वो हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि खोखन के आदि ब्रह्मा मंदिर की शिल्प शैली क्या है? ऑप्शन है पगोड़ा शैली, ऑप्शन बी डलवा छत, ऑप्शन सी पिरामिड या ऑप्शन सी डी शिखर शैली। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए पगोड़ा शैली। वीडियो का अंत में यही कहूँगा कि अगर ये वीडियो आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी तो वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you. जय हिंद, जय हिमाचल।